दोस्तों, अगर मैं फैमिली बैकग्राउंड पे अगर आऊँ अपना बताने के लिए, तो आज आप लोगों ने सुना है कि मेरे बड़े भाई एडीएम हैं। और दोस्तों खुशी होता है बताते हुए कि अब एडीएम से भी उनका प्रमोशन हो गया, अब ज्वाइंट सेक्रेटरी वो बन गए झारखंड में। मेरे मंझले भाई एसडीएम हैं। आज हम लोग पूरा झारखंड में एक अच्छे फैमिली में गिनती आते हैं। मेरे पास सब कुछ है, इतना बड़ा टीम है, हर जगह नाम है, सब कुछ। लेकिन क्या शुरुआत से ऐसा था? नहीं था दोस्तों। अगर मेरे पिताजी बारे में फादर अपने जब कहानी सुनाते हैं बच्चे का अपना बचपन का, तो आंसू आ जाता है, इतने वो गरीबी में जिए हैं। लेकिन मेरी दादी जो ही थी, अब तो नहीं है इस दुनिया में, वो बहुत समझदार थी। उनको उनको ये लगा कि अगर मैं अपने बच्चे को पढ़ाऊँगा तभी कुछ हो सकता है। और उन्होंने मेरे पापा जी को और उनके जितने और तीन भाई को, सभी को शहर में ले आए, पढ़ाने लिखाने लगे। और मेरा पिताजी इतने पढ़ने में तेज़ थे, इतने पढ़ने में तेज़ थे कि पूरा जो हमारा होम डिस्ट्रिक्ट है, उस होम डिस्ट्रिक्ट में पहला साइंस से ग्रेजुएट हुए। और उसके बाद वो आगे पढ़ नहीं पाए क्योंकि पैसे की कमी, बाबा हमारे बीमार रहते थे। तो फिर पिताजी ने क्या किया, हाई स्कूल में साइंस टीचर बन गए। और जहाँ पे उनका सैलरी था मात्र हंड्रेड रुपीज। हालांकि हंड्रेड रुपीज उस ज़माने की बात है, मैं मुझे लगता है कि वो उन्नीस सौ साठ की बात है, आज शायद लाख रुपया भी हो सकता है, कोई नहीं जान, नहीं कर सकता हूँ। तो इतने लेकिन सबसे बड़ी बात मेरा यहाँ तक बताने में कुछ नहीं था, अब बताना अब यहाँ से शुरू कर रहा हूँ कि मेरे पिताजी उस सौ रुपये के सैलरी में अस्सी रुपया या सत्तर अस्सी रुपये जितने भी वो भेज देते थे मेरे चाचा के पास। और चाचा मेरे पटना साइंस कॉलेज में पढ़ रहे थे, एमएससी कर रहे थे। क्या ये आप सोच सकते हैं, सौ रुपया में अस्सी रुपया अपने भाई को भेज देना कि मेरा भाई पढ़ रहा है, और बीस रुपया पच्चीस रुपया में घर के खर्चे चल रहे हैं। हाँ, कुछ घर से हो जाते तो होंगे, चावल वल वो सब अलग चीज़ है, लेकिन फिर भी ये सेक्रीफाइस का ये नतीजा है कि मेरे चाचा फिर डिप्टी कलेक्टर बने और उसके बाद फिर वो ज्वाइंट सेक्रेटरी और डीडीसी, बहुत बड़े बड़े पोस्ट पे अंत में जाके रिटायर किए। उस बीच में मेरे चाचा ने मेरे दोनों बड़े भाई को पढ़ाए। ये परिवार का मैं संस्कार बता रहा हूँ। जहाँ पे आज के मैं दुनिया में देखता हूँ कि भाई भाई में झगड़े हो रहे हैं, वहाँ पे हमारे भाई, हमारे चाचा हमारे भाई लोग को पढ़ाएं और उसमें से दोनों भैया भी मेरे डिप्टी कलेक्टर बने। मुझे भी बहुत सपोर्ट किए, बहुत सिखाए, लेकिन देखे कि इसका माइंड जो है थोड़ा बिजनेस माइंड टाइप का, तो उन्होंने ज़्यादा फोर्स नहीं किए मुझे कि तुम भी पीसीएस का तैयारी करो और ये वो, नहीं, बोले कोई बात नहीं, जो तुम्हारा इच्छा है करो। तो दोस्तों ये तो फैमिली के बारे में थी। अब मैं बात करता हूँ सेफ शॉप कैसे मैं ज्वाइन किया। मैं पढ़ाई लिखाई किया, शुरुआत में तो सब जानते हैं कि गांव के स्कूल में ज़्यादातर लोग पढ़ते हैं, इंडिया के 90% लोग, तो मैं भी गांव में पढ़ता पढ़ा। और फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ कैसे गुजर गया कुछ पता ही नहीं चला, क्या पढ़ा उतना कुछ याद भी नहीं है। तो हम लोग वहाँ से स्टडी किए। फिर हाई स्कूल जब आए तब से हम लोग थोड़ा सीरियस हो गए पढ़ाई लिखाई। और चूँकि फादर टीचर थे तो और ज़्यादा सीरियस हुआ पढ़ाई लिखाई में, तो वो सब मजाक था। लेकिन पढ़ने में कभी कमी नहीं किया, हमेशा फर्स्ट डिवीजन किया दोस्तों। फिर एमबीए किया मार्केटिंग में दिल्ली में राय यूनिवर्सिटी से। और एमबीए करने के बाद आईसीआईसीआई बैंक में हमारा जॉब लग गया। जॉब कर रहा था, लगभग छः महीना सात महीना जॉब किया था। उसी समय सुबोध सर से हमारी दोस्ती पहले से थी, बहुत पहले से, हम लोग बगल में ही रहते थे। तो अचानक एक दिन आए, और मैं सब मॉर्निंग में जाता था स्कूल और रात को लौटता था। अचानक एक दिन आए सुबोध सर, कहते हैं कि आपको कुछ दिखा रहा हूँ, मैं आपको देखता हूँ कि आप बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं, मेहनत करते हैं, सब मॉर्निंग में जाते हैं, ना दिखते भी नहीं कभी, संडे संडे को दिखते हैं, वो भी दिखते क्या है, तो उसमें शादी नहीं हुआ था तो कपड़े उपड़े भी खुद धोना पड़ता था सब कुछ। तो बोले क्या सर, तो उन्होंने सेफ शॉप का प्लान दिखाया। और रात का समय था, उसके बाद खाना वाना खाया, सो गया। रात भर गूंजता रहा दिमाग में, चालीस लाख, चालीस लाख, क्या ये पॉसिबल है? मैं अपना कैलकुलेट करूं जॉब में अगर मैं सारा ज़िंदगी काम करूंगा तो क्या होगा, तो वो भी चालीस नहीं दिख रहा था। पता नहीं चालीस लाख पूरा ज़िंदगी में कमाऊंगा नहीं कमाऊंगा, उसका भी कोई गारंटी नहीं था। फाइनली सुबह सर फॉलोअप छोड़े नहीं मुझे। उनको लगता था, बाद में बोलते थे कि मुझे पता था ये बड़ी मछली है, पकड़ने में ज़रा मुश्किल होगा, लेकिन एक बार पकड़ा गया तो फिर वो बहुत कम से कम बीसों तीस के जी का मछली है, ये पूरा गांव ही खा लेगा। तो उनको ये विश्वास था और इसीलिए मुझे फॉलो करते थे। रात रात को नौ बजे आ जाते थे, कभी संडे आ जाते थे, और मैं मना कभी नहीं किया, लेकिन जॉब में ऐसा बिजी होता था कि भूल जाता था। मॉर्निंग में गया, फिर वो जॉब वाला, बैंक वाला और भी लोन डिपार्टमेंट में कभी यहाँ दौड़ रहा हूँ, कभी गुड़गांव, कभी नोएडा, कभी कहीं, मतलब तो आदमी कितना याद रखेगा।
फिर आते थे तो फिर याद आता था, ऐसे करके। लास्ट में कुछ एक आध बार मैं थोड़ा अवॉइड भी करने लगा। तो मैं देखता था जैसे सर दरवाज़ा खटखटाते थे तो पीछे के दरवाज़ा से मैं निकल जाता था। लेकिन होना कुछ और था और सुबोध सर भी इतने चालाक क्या करते थे, कभी कभी अपना कोई डाउनलाइन को ले ले आते थे और पीछे वाला दरवाज़ा पे खड़ा कर देते थे। वो जानते थे कि ये भाग जाता है। और जैसे बाहर से आए, मैं पीछे से भागा, देखा नहीं यहाँ भी खड़ा कोई है। तो फिर अंत में मतलब ठीक है सर, सोचता हूँ। और उसके बाद टर्निंग पॉइंट क्या रहा? टर्निंग पॉइंट रहा कि सुबोध सर मुझे लगे तालकटोरा स्टेडियम, ये भी Evolve India का बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म का ही मतलब कारण है कि सक्सेस डे हो रहा था। और सक्सेस डे में उस समय सिल्वर का भी प्रमोशन हो रहा होता था, तो अपना प्रमोशन दिखाने ले गए सर। वो दिन भर का जो मेरा सेशन था, देखा, बहुत सारे हर सर के बारे में सुना, दीपक सर ट्रेनिंग दिए, सब जितने भी टॉप सीनियर थे सभी लोगों ने ट्रेनिंग दिए। वो देख के आंखें खुली की खुली रह गई। उसके बाद कंपेरिजन करने लगा अपना जॉब और अपना सेफ शॉप का करियर। फाइनली अगला दिन गया बैंक में और जाके रिजाइन किया कि और सर को फ़ोन कर दिया कि सर मैं बैंक छोड़ दिया, अब फुल टाइम कर रहा हूँ। मतलब पूरा दिमाग में मतलब चढ़ गया, अब मैं पीछे पलट के नहीं देख सकता। और उसके बाद फिर मैंने शुरुआत किया, पीछे पलट के नहीं देखा। लेकिन शुरुआत में क्या होता है ना, लोग आराम आराम से काम करते हैं और मेरा थोड़ा सा ऐसे भी लेजी वाला, बैंक में करने से, काम करने से और थोड़ा सा लेजी वाला थोड़ा सा मेंटलिटी हो गया था। तो आराम आराम से धीरे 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 कर रहा था, करते करते सिल्वर के क्लोज में था। और उसी समय यहाँ पे भी एक टर्निंग पॉइंट मैं बता रहा हूँ मेरा लाइफ का। उसमें क्या हुआ कि कंपनी के माध्यम से गोवा का बूट कैंप जा रहा था, बहुत सारे लोग, कोई टारगेट नहीं था, सिलेक्शन होना था, लीडर लोग सिलेक्शन कर रहे थे अपना टीम का, और उसमें मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। बहुत लोग के हुए, मेरा नहीं हुआ। मेरे को बहुत पछतावा हुआ कि क्या कारण था कि मेरा क्यों नहीं हुआ सिलेक्शन, ऐसा क्या कमी था। बहुत मतलब दिल से मैं रोया, सच बता रहा हूँ। और जब सर आके बूट कैंप से आए तो और बता रहे थे कि वहाँ पे डायरेक्टर सर का ट्रेनिंग हुआ, इंग्लैंड से कोई डॉक्टर आए थे, उन्होंने भी कुछ ट्रेनिंग दिए, और इतना मज़े मस्ती हम लोग किए समुद्र किनारे और ये वो, पूरा आग तन बदन में लगा हुआ था। कहा कि अब कुछ भी होगा मैं मेहनत करूंगा और हर चीज़ जीतूंगा टारगेट, यही माइंड में मैंने बना लिया। इत्तेफाकन कंपनी का पहला थाईलैंड ट्रिप वो आया। नेक्स्ट डे मैं गया अपना पासपोर्ट अप्लाई करने के लिए। आप मेरी कितना मेरे में आग लगा होगा ये आप समझ सकते हैं।
सुबह सर फ़ोन किए, कहाँ हो, कहाँ है प्रवीण जी? तो मैं बोला सर मैं तो लाइन में लगा हूँ। बोला कहाँ पे? तो उसमें शायद पीतमपुरा में कहीं बनता था, दिल्ली में। तो लाइन में लगा हूँ सर, पासपोर्ट बनवा रहा हूँ। किस लिए? तो सर थाईलैंड का टारगेट निकला ना, जीतूंगा। बोले वाह वेरी गुड। और मेहनत किए, बहुत मेहनत की। अंत अंत में क्या हुआ था, एक हफ्ता में करीब करीब पंद्रह ज्वाइनिंग बच गया था जो हो नहीं पा रहा था, लग नहीं रहा था कि अब वो दिल्ली में हो पाएगा। तो मैंने अपना भैया लोग को कॉल किए तो उन्होंने बोला हाँ आ जाओ झारखंड, मैं सपोर्ट करूँगा तुम्हें, जितना भी लिंक है रिलेशन है मैं बताता हूँ। और मैंने आ गया, करना था तो आ गया। आए तो दोस्तों विश्वास करेंगे या नहीं करेंगे, मैं दिन दिन भर मेहनत करता था और रात को सफ़र करता था, एक जगह से दूसरे जगह, दूसरे जगह से दूसरे जगह। बहुत बार तो बाइक से ही गया, बहुत बार बस से गया, बहुत बार ट्रेन से गया, जैसे भी। लेकिन फाइनली मैंने अपना कंप्लीट किया। अब देखिए विधि की विधान, जब आप कुछ करते हैं तो आप कुछ क्या-क्या पाते हैं। अब मुझे ऑफिस में जाकर के सारा पेमेंट जमा करना था, लेकिन जैसे मान लो संडे को, उसमें मान लो बुधवार को मुझे जमा करना है, बुधवार ही जमा करना था। अब ट्यूसडे आज है, अब मैं गया स्टेशन पे कि मैं ट्रेन पकड़ूंगा और कल मॉर्निंग में पहुंच जाऊंगा। पता चला कोई ट्रेन ही नहीं है। अब मेरा आश्चर्य। फिर मैंने सुबह सर को कॉल किए, सुबह सर बोले कि रांची जाइए, देखिए फ़्लाइट है क्या, क्या कि आप कल नहीं आएंगे तो फिर काम तो बनेगा नहीं, टारगेट का डेट खत्म हो जाएगा। तो फिर मैंने गया, पता लगाया, मुझे अच्छे से याद है फ़्लाइट था, फ़्लाइट तो होता ही है, दो घंटा के बाद था, और चार हज़ार रुपया उसका ये भाड़ा था, बहुत बड़ा अमाउंट लग रहा था, एक फ्रेशर लोग के लिए तो होता ही है। फिर भी मैंने लिया और टिकट कटाया और फ्ला-, फ्लाइट में बैठा पहला बार ज़िंदगी में। अच्छा मैंने मेहनत किया तो उसका फल मुझे ये मिला। और जब मैं गया तो वहाँ पे, अ, एयरपोर्ट के पास सुबह सर गाड़ी लेके आए हुए थे, और आ, जब मैं निकला तो एकदम फूल माला और वो पहनाने लगे। मैं बोला सर क्या हुआ? बोला जी आप समझ नहीं रहे आपने क्या जीत गया। तो अच्छा, मैंने ऐसा फील हुआ मुझे जैसे कि मैं ओलंपिक से कोई गोल्ड मेडल लेकर के आ रहा हूँ, और बहुत खुशी हुआ। तो उससे मनोबल बढ़ा। और मनोबल कैसे बढ़ा, जब ट्रिप पे गया, इत्तेफाकन हमारे डायरेक्टर सब भी गए थे, हर सर भी, दीपक सर, सारे सीनियर लोग गए थे उस बार। तो वो कंपनी जो फाइव स्टार होटल में रुकवाना और जो मतलब अरेंजमेंट ऐसा हम लोग को दिया जा रहा था जैसे हम लोग बहुत बड़ा पर्सनालिटी हैं, अचीवर हैं, मतलब जितना मैं तारीफ करूं कंपनी का उतना कम। और उसके बाद तो फिर मनोबल इतना बढ़ा कि कभी टूटा नहीं, कभी छोटा नहीं हुआ। हर एक टारगेट जीता, हर एक लेवल पे जीतता गया, जीतता गया, जीतता गया। उसका परिणाम आज यहाँ तक है। दोस्तों, परिणाम और कैसे मिला? तो जब दिल्ली में रहता था मैं तो रेंटेड में रहता था मकान में, तो फिर मेहनत किए। और सच बताऊं तो सेफ शॉप ज्वाइन करने से पहले बाइक भी नहीं था मेरे पास। और जब मैंने इसमें करने लगा तो मुझे लगा कि बिना बाइक और लैपटॉप का होगा नहीं, तो मैंने लोन लिया, क्योंकि बैंक में काम करता तो मुझे तुरंत मिल गया। तो मैंने बाइक का लोन भी करवाया, पर्सनल लोन भी कुछ लिए, कुछ रिजर्व भी रखा और उसके बाद लैपटॉप से प्रेजेंटेशन किया, बाइक को तुम दौड़ा दिया चारों तरफ, दिल्ली के गली गली जहाँ पे जरूरत नहीं पड़ता था वहाँ वहाँ जाने लगा, हर एक लिंक में जाने लगा, लोग ज्वाइन करते थे उनका लिस्ट बनाया, उनके साथ मेहनत किया। शुरुआत में रंजीत जी, सतीश जी, जितेश जी, ये सब बहुत अच्छे अच्छे लीडर लोग आने लगे, उनके साथ वर्क किया, उनको सिखाया भी। सेमिनार होता था हम लोग का दिल्ली में जहांगीरपुरी में, वहाँ पे हमारे लालमणि सर वो सेमिनार करते थे, उस सेमिनार में भी गेस्ट को हम लोग लेके जाते थे। मतलब छः महीना पागलपन जैसा, मतलब न दिन देखा ना रात देखा, मेहनत किए। और उसका नतीजा क्या हुआ कि पर लेवल अचीव कर लिया और वैगनार गाड़ी आ गया मेरा पास। और उसके बाद फिर रुका नहीं, उस वैगनार को भी पूरा दिल्ली के दिल्ली से बाहर भी टीम बनाना स्टार्ट किया। लुधियाना में हर संडे सेमिनार करता था, डेली संडे मॉर्निंग में जाता था सेमिनार करके और शाम को फिर लौट आते थे। और ऐसे करते करते और ऐसे दिल हर एक जगह पे, यूपी में कई जगह, बरेली और कहाँ कहाँ जा जा करके उस गाड़ी से राजस्थान में, गुजरात में, कितने जगह मैं सुबोध सर कितने जगह जा जा करके हम लोग किए। लगभग मुझे लगता है कि चार साल में 84,000 किलोमीटर गाड़ी वैगनार वो चल गया। उसका नतीजा क्या हुआ कि मेरा डायमंडशिप हो गया। डायमंडशिप हुआ तो गाड़ी भी चेंज हो गया, फोर्ड फिएस्टा गाड़ी आ गया, लंबी गाड़ी आ गई। और जो रेंटेड पे रहता था तो दिल्ली में अपना फ्लैट ले लिया संत नगर में। और उसके बाद फिर रुका नहीं, अब उस गाड़ी में भी फोर्ड फिएस्टा में भी रनिंग किया, वहाँ से झारखंड आता था मैं कितना बार, मतलब मेहनत में कभी कमी नहीं की। और वो लगभग करीब करीब सत्तर हज़ार किलोमीटर चलते चलते मुझे मेरा सपनों वाली गाड़ी आ गया ओडी क्यू थ्री, जिसको लेने के लिए लोग लग्जरी गाड़ी में बैठने के लिए लोग तड़पते हैं, तरसते हैं, देखते ही उनमें अजब आ जाता है। बहुत लोग के लिए असंभव बात होता है, लेकिन direct selling business Evolve India और Evolve India सिस्टम ही सब के लिए कुछ भी नहीं है। तो वो आ गया। उसके बाद भी रुका नहीं, ओडी को भी ओडी नहीं समझा, उसे भी मेहनत पूरा चलाया। हम लोग, मैं सुबह से रंजीत जी, सतीश जी, उसी ओडी से हम लोग नेपाल भी घूमने चले गए। तो वो नहीं समझा हमने गाड़ी को, गाड़ी गाड़ी को मैं समझता था कि ये माध्यम है अगला गाड़ी लेने के लिए। और फिर मेहनत किया। और अभी बहुत लोग आप जानते हैं दिसंबर में मरकरी का मेरा प्रमोशन हुआ, तो मैंने Audi Q five top model वो गाड़ी ले लिया दोस्तों।
तो ये है सेफ सोप के पावर। और इसी बीच बीच में रेंटेड मकान से दिल्ली मकान हुआ, फिर झारखंड में गिरिडीह में मैंने एक फ़्लैट लिया, हज़ारीबाग का अपना घर और अच्छा से बनवाया, बोकारो में एक फ़्लैट लिया जिसमें भी रह रहा हूँ, ये मेरे नाम से, वाइफ के नाम से रजिस्टर्ड है। और एक अभी इससे भी हाई लेवल का बुक किया हूँ जो कि मुझे लगता है कि दो ढाई साल में वो बनेगा। तो ये है दोस्तों यहाँ तक की कहानी है। अब मैं दो तीन लाइन बोलूँगा कि अभी लॉकडाउन हुआ, इससे क्या सीखने को मिलता है। इसे ये सीखने को मिलता है लॉकडाउन से कि ज़िंदगी में मुश्किलें और ये परेशानी, ये चीज़ जो है कभी भी किसी के लाइफ में आ सकती है। आज तो चलो एक वायरस आ गया, उस कारण से लॉकडाउन। कल के डेट में मैं एक छोटा सा बात बोलता हूँ कि मैं कमाने वाला हूँ, अब मैं बीमार पड़ गया, तो एक तरह से मेरा फैमिली के लिए वो लॉकडाउन हो गया। क्यों? क्योंकि मैं ना बाहर जा सकता ना कुछ कर सकता। तो ये लॉकडाउन से सीखने का क्या मिलता है आपको? तो दो चीज़ें मैं बोलना चाहता हूँ कि जब भी लॉकडाउन खुले तो अपना एक पैसे ज़्यादा कमाने का, मनी वेरी इंपॉर्टेंट, पैसे ज़्यादा कमाने का आपको चाहत होना चाहिए। अब बोलेंगे सर वो तो सबका होता है, बोला नहीं, सबको होता अगर तो सब लोग आराम आराम से काम नहीं करता। इसीलिए पैसे कमाने के लिए आपको एक्स्ट्रा मेहनत करना पड़ेगा ताकि घर का गुजारा चले, सपने भी पूरा हो, और ऐसे विपत्ति में पैसे हमारे रिजर्व होना चाहिए जिससे हमें परेशानियां ना हो। तो जब हम कभी अपना समय बर्बाद करते हैं मैच देखने में, क्रिकेट मैच देखने में, चाहे कुछ भी सोने में, टीवी देखने में, तो वो ना करके हम काम पे ज़्यादा फोकस करें तो हमें एक्स्ट्रा इनकम आएगा और इनकम आएगा और इनकम आएगा तो हमारे ऐसे कोई प्रॉब्लम आ गया तो वहाँ पे हमें दिक्कत नहीं होगी। दूसरा चीज़ मैं बोलता हूँ, मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगा इस मैटर पे। लॉकडाउन में एक चीज़ है कि रिलेशन, हमें अपना रिलेशन अपने घर में बच्चे से, वाइफ से, माँ बाप से, अड़ोसी पड़ोसी सबसे बना के रखना है। जब अच्छे समय चल रहे थे हमारे तब, आज जब लॉकडाउन खुल जाएगा तब, अभी तो बनाना मजबूरी है, वो एक अलग चीज़ है, लेकिन उस समय भी जब हम बिजी हो जाते हैं ज़िंदगी में, काम में, उस समय भी हमें थोड़ा वक्त अपना फैमिली के देना चाहिए, बच्चों को देना चाहिए, फैमिली को थोड़ा, वाइफ को थोड़ा शॉपिंग भी कराना चाहिए, कभी मूवी हो गया, कभी कुछ, ताकि ऐसे प्रॉब्लम जब आए तो फिर उनका भी सपोर्ट मिले। मैं बोलता हूँ पड़ोसी से भी अच्छा संबंध बना करना चाहिए। आज मैं आपसे पूछता हूँ कि मुझे कुछ प्रॉब्लम हो गया तो मेरे क्या रिश्तेदार कोई आएगा मुझे मदद करने के लिए लॉकडाउन में? नहीं, वो आ ही नहीं सकता। हमें कौन मदद करेगा? पड़ोसी।
लेकिन ऐसा लोगों क्या मेंटलिटी होता है कि हम कार खरीद लेते हैं, थोड़े पैसे आने लगते हैं तो फिर हम में घमंड सा आ जाता है, अहंकार आ जाता है। तो नहीं, ऐसा कभी नहीं होना चाहिए। जैसा भी है सभी से अच्छे बना कर रखना चाहिए ताकि काम आए हमें। तो ये मैं जानता हूँ। अब दोस्तों मैं ट्रेनिंग पे आता हूँ। मैंने 10 पॉइंट आप लोगों के लिए चुन कर रखा, क्योंकि आज बहुत सारे फ्रेशर लोग भी देख रहे होंगे, बहुत सिल्वर लोग भी देख रहे होंगे, गोल्ड भी देख रहे होंगे, बहुत लोग को समझ नहीं आ रहा होगा क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो उन लोगों के लिए मैंने 10 पॉइंट नोट किया है। और मैं बोलूँ तो कि मैंने जो मरकरी लेवल अचीव किया 1 लाख से ऊपर का टीम, उस 10 पॉइंट निचोड़ मैंने उसका आपके सामने रखूँगा कि ये अगर 10 पॉइंट, 10 क्वालिटी, 10 एबिलिटी अगर आप इम्प्रूव करेंगे, आप में है लेकिन और करेंगे, तो फिर इस दुनिया में आपको डायमंड बनने से कोई नहीं रोक सकता। मेरा ट्रेनिंग का आज जो हेडलाइन ही यही है कि how to become diamond easily, आसानी से। दोस्तों लगता होगा कि ये बनना बड़ा मुश्किल है डायमंड और ये वो है मुश्किल, मैं ऐसा नहीं बोलूँगा, क्योंकि इतना आसान हो जाता है तो, तो फिर, फिर तो हर आदमी बन जाता है, लेकिन है मुश्किल है, लेकिन नामुमकिन नहीं है। नामुमकिन होता तो आज मैं कैसे बन गया, आज इतने सारे लोग डायमंड कैसे बन गए, लेकिन बहुत कम बनते भी तो हैं। आज लाखों लोग ज्वाइनिंग है, उसमें से चंद हजार लोग डायमंड है। क्यों? तो वो क्या है ना, क्वालिटी को इम्प्रूवमेंट नहीं करते हैं, जो सिखा सीखते हैं, ईगो ले आते हैं। जब उनको अपलाइन बुलाता है कि चलो आप ट्रेनिंग में इवॉल्व में, तो कुछ खर्चे से बचते हैं, वो इम्प्रूवमेंट नहीं अपने आप को करते हैं, उस कारण से वो नहीं बन पाते। तो ये सब बहुत ज़रूरी है। तो पहला मेरे जो पॉइंट है, उस पॉइंट को बोलते हैं कि आप में ना सेल्स निकालने का एबिलिटी होना चाहिए, ज्वाइनिंग कराने का एबिलिटी होना चाहिए। ये पहला है। अगर ये तो बेसिक है, ये तो मैं बोलूँ वो डायमंड बनने का अगर न्यू अगर है, बुनियाद है, तो वो है सेल्स निकालना, ये जानना पड़ेगा। उसके लिए आपको अपने आप से को डेवलप करना पड़ेगा, स्किल बनाना पड़ेगा, नॉलेज करना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा कैसे हम जाते हैं, कैसे हम गेस्ट से बात करते हैं मैन टू मैन प्लान में। और उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है सेमिनार, ज़्यादा से ज़्यादा सेमिनार करना और उसमें से ज्वाइनिंग निकालना। अगर आप ज्वाइनिंग निकालेंगे तभी आप तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। तो ये बहुत दोस्तों, किसी मोटिवेटर ने बोले हैं कि अगर आप सेल्स में मास्टर हैं तो आप चाहतों के हिसाब से पैसे कमाएंगे, ज़रूरतों के हिसाब से नहीं। ज़रूरत के हिसाब से मतलब दाल रोटी चलना, और चाहतों के हिसाब से मतलब हर चीज़ वो लेना जो बाकी लोग सोच नहीं सकते, आप अपने सपने पूरा कर सकते हैं। तो सेल्स में मास्टर होना बहुत ज़रूरी है।
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है सेल्स में मास्टर होना। दूसरा चीज़, परफॉर्मेंस। परफॉर्मेंस आपको लगातार ज़िंदगी में देते रहना पड़ेगा। ये नहीं कि आपने कुछ दिन 10-20 सेल 50 सेल कर दिया, उसके बाद आप शांत हो गए, एक बार टारगेट जीत गया फिर आप शांत हो गए, नहीं, उससे काम नहीं चलेगा। आपको लगातार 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 करना पड़ेगा, अपने से भी और अपना टीम को भी परफॉर्मेंस। मैं अगर बोलूं कि बिना उत्साह के कभी कोई बड़ा काम नहीं हुआ है दोस्तों, तो आपको उत्साहित तो रहना ही रहना है, जोश जुनून जज्बा में तो रहना ही रहना है, तभी आपका परफॉर्मेंस अच्छा भी होगा। दूसरा चीज़ बोलना चाहूँगा कि किसी के पैरों में गिरकर कामयाबी पाने के बदले अपने पैरों पर चलकर कुछ बनने की आदत डालिए। अगर आप अपने पैरों पे चल करके अपने से मेहनत करके आगे बढ़ेंगे तो, तो बहुत सक्सेस करेंगे। और जॉब इस समय देखते हैं, मैं किसी का बुराई नहीं करूंगा, लेकिन क्या देखते हैं जॉब में हमें बार-बार अपने बॉस से बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करना पड़ता है, ये वो बहुत तरह का प्रॉब्लम है। यहाँ पे हम मन माफिक अपना इनकम कर सकते हैं, मन माफिक टीम बना सकते हैं। एक समय हमारा ज़िंदगी में वक्त आएगा जो आज हम लोग सीनियर लोग को आ गया, बैलेंस लाइफ, जहाँ पे हमारे ढेर सारे पैसे भी होते हैं और साथ साथ में उस पैसे को एंजॉय करने के लिए समय की आज़ादी भी होता है। ये बैलेंस लाइफ बाकी दुनिया में नहीं है दोस्तों। जिसके पास बहुत पैसे हैं वो बोलते हैं कि हमें मरने का फुर्सत नहीं है, और जिनके पास पै-, जिनके पास समय बहुत है वो बोलते हैं क्या कि मेरे पास पैसे नहीं एंजॉय करने के लिए। लेकिन हम लोग के पास ऐसा सिस्टम है जहाँ पे बैलेंस लाइफ मिलेगा, दोनों चीज़ मिलेगा। तो दोस्तों परफॉर्मेंस देते रहना है, आप आगे बढ़ते रहना। और परफॉर्मेंस ऐसा चीज़ है कि आज मैं मरकरी लेवल पे हूँ तो मुझे आज भी परफॉर्मेंस देना है, ये ज़िंदगी में लाइफ लॉन्ग चलता रहेगा जब तक लाइफ है, परफॉर्मेंस देना है। ठीक है दोस्तों, मेरा थर्ड पॉइंट है वो है डिसिप्लिन। और डिसिप्लिन का मैं अगर सबसे बड़ा एग्जाम्पल लूँ डिसिप्लिन मैन का, तो मैं लूँगा Evolve India के फाउंडर दीपक सर का। गजब के डिसिप्लिन मेंटेन करते हैं, मतलब मज़ा आ जाता है उनसे बातें करके, उनसे सीखते करके बहुत कुछ सीखने को मौका मिलता है। तो दोस्तों डिसिप्लिन के बारे में मैं बोलूँगा कि स्वयं पर स्वयं का शासन कहलाता है अनुशासन। हम खुद डिसिप्लिन में रहना चाहिए। डिसिप्लिन हर जगह ज़रूरत है। ड्रेसिंग सेंस में कैसे हम पहन के जाते हैं सेमिनार में, इवॉल्व में, सक्सेस डे में, कैसे हम गेस्ट से मिलते हैं, क्या हम बातें करते हैं। एक छोटा सा एग्जाम्पल दूंगा।
सच्चाई सच्चा है। मैं जब टोपाज लेवल पे था तो मेरे एक टीम के एक लड़का ने अचानक आए, फ़ोन किया कि सर मैं तो पिछला हफ्ता थर्टी फाइव प्लान किया, मेरे एक भी ज्वाइनिंग नहीं निकले। मेरे को बड़ा आश्चर्य हुआ, पैंतीस प्लान किसी ने किया और एक भी ज्वाइन, हम लोग तो पाँच चार पाँच प्लान करते हैं, उसमें एक दो ज्वाइनिंग होता है। तो मैंने बड़ा आश्चर्य हुआ, मैंने बोला अच्छा चलो मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ, देखते हूँ क्या होता है। तो मैंने उसके गया उसके साथ एक गेस्ट के घर पे। तो जैसे वहाँ पहुँचा तो कहता सर थोड़ा मूड बनाने दीजिए। हम बोले मूड बना मतलब? सर हम लोग एक दो घंटा बैठेंगे ना तब तक तो हमारा तो जाने निकल जाएगा। हमने क्या? तो अचानक देखें कि गुटखा निकाला, दो पैकेट गुटखा मुंह में भर लिया। मैंने बोला क्या कर रहा है? हम बोले चलो, हम लोग करने तो एग्जाम्पल सिखाता हूँ इसे आज। अब वो गुटखा पूरा मुंह में भर लिया और प्लान दिखाना शुरू किया। ये कुछ बोल रहा है और इसके मुंह से पानी निकल रहा है, थूक निकल रहा है, और गेस्ट बच रहा है ऐसे ऐसे करके। तो क्या वो गेस्ट को समझ आएगा कि ये आदमी क्या बोल रहा है? उसका ध्यान कहाँ कहीं और चला गया। तो मैंने बाहर निकल कर कुछ समझाया कि डिसिप्लिन सीखो, तुम्हें उस घर में जो मर्जी करना करो, लेकिन अगर आप गेस्ट के पास हो, किसी एसोसिएट के पास हो, टीम मीटिंग में हो, तो थोड़ा सा ये सब पे केयर करो। और वो सब छोड़ा, उसके बाद उसने बहुत तेज़ी से आगे बढ़ने लगा और बहुत अच्छा काम करने लगा। तो दोस्तों ये सब कुछ डिसिप्लिन के एग्जाम्पल थे। दूसरा फोर्थ पॉइंट जो मेरा है वो है कोच। एक अच्छा कोच बनना, एक मार्गदर्शक अच्छा बनना। अगर आप बनते हैं तब आप आगे बढ़ेंगे। मैं कोच का एग्जाम्पल लूँगा जो मेरे कोच हैं सुबोध सर। किस तरीका से उन्होंने नर्चर किया हमें, हमारे टीम को, क्या प्यार किए। आज मेरे उतने उनके टीम है, कोई भी उनमें एक कमी नहीं निकाल सकता कि सर आप में ये कमी है, आपने इसको सपोर्ट किया, मुझे नहीं किया। बड़ा बैलेंस लाइफ। सबसे ज़्यादा तो मुझे, क्योंकि मेरे उनके इमीडिएट एक तरफ उनके बड़े भाई संजय तिवारी जी और दूसरी तरफ मैं, लेकिन मैंने कभी कभी नहीं देखा कि वो वो, वो संजय तिवारी जी के पक्ष लिए, मतलब बैलेंस करके। सच में बता रहा हूँ, ऐसे ही कोच होना चाहिए। कोच का क्या फ़र्ज होना चाहिए, आपका क्या फ़र्ज जब आप कोच बनते हैं, आपका टीम बनता है, लीड जब करते हैं, तो आपका ये होना चाहिए कि अपना डाउनलाइन को पहचानना चाहिए, किसमें क्या ताकत है, कैसे किसको आगे बढ़ाना है। अब मेरा एग्जाम्पल ये, मैं जानता हूँ कि मेरे टीम में अजीत चौधरी जी हैं, अब शानदार मोटिवेशन लीडर है, बहुत अच्छा बोलता है, बहुत अच्छा स्पीकर है। लोग ऐसे बोलते हैं कि मुर्दे भी जिंदा हो जाता है, तो मतलब भरा सभा में एकदम शांत माहौल है तो सब जोश में आ जाता है, आग लग जाता है। तो मेरा फ़र्ज एज ए कोच क्या है कि मैं उनको और उस आगे बढ़ाऊं, उस क्वालिटी में और आगे बढ़ाऊं, और आज वो बढ़ता जा रहा है। आज सब लोग उसको बोलता है एटम बम है, जहां आया और वो तूफान मचा देते हैं। तो ये सब अच्छा कोच होना चाहिए। तो दोस्तों कोच का क्या काम होता है कि लीड बाय फ्रंट। कभी कभी बिजनेस होता है स्लो हो जाता है, तो उसमें लीड बाय फ्रंट खुद आगे बढ़ करके और आपको भाग लेना पड़ेगा। एक कहावत क्या है कि भेड़, बहुत सारा भेड़ है, लेकिन उसका जो लीडर है अगर वो शेर है, लायन है, तो वो जीत जाता है। लेकिन बहुत सारा लायन है, उसका लीडर अगर भेड़ है, मतलब डरपोक है, जो फ्रंट पे नहीं आता है, तो वो टीम हार जाता है। तो इसीलिए आपको कोच एकदम लायन बनना है, टाइगर जैसा बनना है, मोटिवेशन मोटिवेट रहना, हमेशा तेज़ी से काम करना है, आगे बढ़ना है दोस्तों। तो ये सारा कुछ था। जो इंसान, मैं कुछ लिख करके लाया हूँ उनके लिए, कोच के लिए, कि जो इंसान खुद के लिए जीता है उसका एक दिन मरण होता है, मतलब चल जाना तो सबका है, तो एक दिन मरण होता है। लेकिन जो इंसान दूसरे के लिए जीता है उसका एक दिन स्मरण होता है, माने उसको लोग याद करते हैं, हमेशा याद रहता है। तो ऐसा कोच बनिए, ऐसा जीना मरना तो एक दिन सबको है, लेकिन ऐसा करके जाएं कि आने वाला वक्त में लोग आपको याद रखें। टीम को मतलब लेके चलना है। मैं उदाहरण देता हूं, अब मैं बोलूं मछली को कि तू पेड़ पे चढ़ जा, तो क्या मछली पेड़ पे चढ़ेगा? मछली भी बोलेगा कौन मेरा पागल आदमी है जो बता रहा है मुझे ये करने का रहा है, वो नहीं कर सकता। मैं बोलूं बंदर तू उड़ने लग, तो क्या उड़ेगा? नहीं। मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ, मजाक भी समझिए आप। तो जिसको जो कर सकता है उसी में उसको आगे बढ़ाने की कोशिश कीजिए। अब cricket team, Indian cricket team है, एक से एक धुरंधर प्लेयर है, विराट कोहली, रोहित शर्मा, धोनी, फिर भी रवि शास्त्री कोच का क्यों जरूरत है? क्योंकि वो कोच ना मार्गदर्शक है। प्लेयर जो है तो उसका दिमाग कहीं और चलता है, लेकिन कोच जो होता है उसका माइंड क्या चलता है कि मुझे पूरा टीम को जिताना है। रवि शास्त्री का इज्जत कब बढ़ेगा? जब इंडिया मैच जीतेगा तो आप हमारा टीम जीतेगा। तो इसीलिए अच्छा कोच होना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद जो मेरा पॉइंट है वो है इनोवेटर, इनिशिएटिव लेना, नया नया सोचने वाला होना चाहिए। ये मैं मैंने सबसे ज़्यादा मैं इम्प्रेस हुआ हूँ हर सर से। हमेशा नया नया चीज़ सोचते हैं, हमेशा नया नया चीज़ करते हैं, वो सब जो करते हैं जो मैंने हम लोग सोच नहीं पाते हैं, और उनके करने से हम लोग का पूरा Evolve India का बिजनेस बढ़ता है। तो मैं हर सर से जब मिलता हूँ, जितने भी मिलते हैं हम लोग जब भी मिलते हैं तो कुछ नया सीखने को मिलता हूँ। हमेशा बताते हैं तुम ये नहीं कर रहा है, तुम नया जगह पे काम कर, तू वहाँ पे क्यों नहीं गया। मैं दोस्तों अगर मैं बोलूँ, और दिल्ली से मुझे आने का मन नहीं करा था, लेकिन हर सर बोले कि तू झारखंड जा, तू बहुत जल्द तरक्की करेगा, टीम बनाएगा। इसको कहते हैं इनोवेटर।
और मैंने उनका बात माना, क्योंकि बात तो काट नहीं, नहीं सकता मैं, माना और मैं झारखंड में आया और इतना टीम है आज वो सब आपके सामने है, बताने की ज़रूरत नहीं है। तो गुड इनोवेटर होना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, नया नया जगह पे सेमिनार करना, हम लोग सबके बारे में सोचना चाहिए अपने वहाँ, ये नहीं कि हम लोग डिपेंड होना अपना सीनियर पे, चाहे कोई सेमिनार कर देगा अपना वहाँ मैं गेस्ट ले जाऊँगा, कोई टीम मीटिंग कर देगा वहाँ ले जाऊँगा, कोई इवॉल्व कर देगा वहाँ ले जाऊँगा, ऐसे में वो तो तरक्की करेगा, लेकिन हमारा तरक्की स्लो स्लो होगा। लेकिन अगर खुद हम अपने बारे में सोचेंगे, अपने टीम के बारे में सोचेंगे, नया नया इनिशिएटिव लेंगे, तब फिर हमारा तरक्की होगा। इसीलिए इनोवेटर बनिए, इनोवेटर बनिए, नया नया चीज़ सोचिए तो आगे आप ज़रूर बढ़ेंगे। दोस्तों, एक बात बोलना चाहता हूँ कि passion, passion creates motivation and which leads to innovation. अगर आपको पैसेंस, पैशन है, सॉरी पैशन, पैशन है कुछ पाने का, अपने सपने पूरा करने का, डायमंड बनने का, कैपिंग अचीव करने का, तभी आप इनिशिएटिव लेंगे। और वो पैशन नहीं रहेगा तो फिर आप वो नहीं सब कुछ करेंगे। तो वो ज़रूरी है, कैसे मैं डायमंड बनूं, तभी आप लेंगे। तो ये सारे थे जी। उसके बाद सिक्स पॉइंट जो मैं आपके लिए लाया हूँ वो है डिप्लोमेट। चलाक थोड़ा बनिए। मैं डिप्लोमेट अगर मैं बोलूँ तो मैं खुद को भी अपने आप को डिप्लोमेट समझता हूँ। मैं ज़्यादा अपने आप से कहाँ तोल मोल के बोलता हूँ, कहीं भी बैठता हूँ गेस्ट के पास, एसोसिएट के पास, टीम के पास, किसी के साथ, तो कुछ भी बोलने से पहले मैं दिमाग से पूछता हूँ, मन से नहीं। मन बड़ा चंचल होता है, दिमाग से पूछता हूँ कि क्या करना चाहिए, क्या बोलने से मेरा बिजनेस बढ़ेगा। वैसा चीज़ नहीं बोलना है जिसे मुझे पता है कि ये बिजनेस नहीं बढ़े, निगेटिव हो जाएगा लोग, वैसा बातें क्यों बोलूँ। बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं। मैं डाउनलाइन से बैठा हूँ, अब मान लो कुछ किसी चीज़ में प्रोडक्ट में ही लेट आया, अब मैं ही खुद बोल रहा हूँ अरे बेकार है, ये है वो है, प्रोडक्ट इतना लेट से आता है, ये वो कुछ भी। तो क्या हुआ, मैं अपने आप पैर में कुल्हाड़ी मार रहा हूँ, मैं खुद डिमोटिवेट हो रहा हूँ, कर रहा हूँ, और डाउनलाइन को डिमोटिवेट कर रहा हूँ। तो नहीं, दिमाग से सोच करके बोलना है कि हमें क्या बोलने से बिजनेस बढ़ेगा, वही चीज़ बोलिए। तो ये डिप्लोमेसी थोड़ा ज़रूरी है। बोलते हैं ना, किसी भी व्यक्ति को बहुत सीधा नहीं होना चाहिए। बहुत सीधा और बेवकूफ़ में जरा मरा का ही अंतर होता है। ईमानदार होइए, आप बहुत अच्छे इंसान होइए, वो तो होना ही होना है, लेकिन बहुत सीधा नहीं। बोलते नहीं है कि सीधा जो वृक्ष होता है ना उसको पहले काटा जाता है, बाद में टेढ़ा उड़ा वृक्ष को। तो दोस्तों, चालाक थोड़ा सा बनना ज़रूरी है, समझदार बनना ज़रूरी है।
क्योंकि भविष्य में आप बहुत पैसे कमाएंगे तो पैसे को भी मैनेज करना ये समझदारी वाला काम है। तो ये उसके बाद जो सेवन्थ पॉइंट है वो है रिस्क। अगर आप रिस्क लेने की एबिलिटी नहीं है तो आप तरक्की नहीं कर सकते हैं दोस्तों, लेना तो पड़ेगा। सबसे बड़ा रिस्क क्या है कि आप रिस्क नहीं ले रहे हैं, वो सबसे बड़ा रिस्क है। तरक्की करने के लिए लेना पड़ेगा। अब क्या क्या रिस्क होता है? अब नया सिटी में जाके हम अपना बिजनेस एक्सपेंड करने गए, हो सकता है नहीं बढ़े, ऐसा भी हुआ है, आगे नहीं हो सकता है, नहीं बढ़े तो क्या हो जाएगा, नहीं बढ़ा तो नहीं बढ़ा, लेकिन हमने मेहनत तो किया। बोला क्या जाता है कि जिंदगी में रिस्क लेने से कभी मत डरो, या तो जीत मिलेगी और अगर हार भी गए तो सीख मिलेगी। समझ में आ रहा है दोस्तों? या तो रिस्क लेंगे तो या तो जीतेंगे, और अगर हार भी गए तो क्या होगा कि आप कुछ सीखेंगे, कुछ खोएंगे नहीं। तो रिस्क लेना सीखिए, रिस्क नहीं लेंगे तो आगे तरक्की नहीं होगी। उसके बाद जो मेरा एट पॉइंट है वो है इम्प्रूवमेंट। हर तरह से इम्प्रूव करना, क्वालिटी, अपना क्वालिटी का, टीम में अच्छे अच्छे आपके टीम में लीडर आए, सर्च करने की ज़रूरत है। तो क्वालिटी इंप्रूवमेंट ये लाइफ टाइम प्रोसेस है क्वालिटी डेवलप करने का। वो तभी होगा जब नॉलेज आप बढ़ाएंगे, अपना स्किल बढ़ाएंगे, कम्युनिकेशन स्किल बढ़ाएंगे, अच्छे से बात करना सीखेंगे, सब कुछ। तो ये बहुत ज़रूरी है। आपका वैल्यू बढ़ता जाएगा जितना अगर आप इम्प्रूवमेंट अपना करते जाएंगे। तो मैं अगर, अगर इम्प्रूवमेंट का एग्जांपल दूंगा तो मैं मान सर से बहुत सीखा हूँ कि कैसे वो अपने आप को इम्प्रूवमेंट, इम्प्रूव करते हैं हर तरह से। मतलब हंड्रेड परसेंट अगर किसी को मैंने अगर इम्प्रूवमेंट अगर देखना है तो मैं मान सर को मैं देखता हूँ, और मैं अपने टीम में भी देखता हूँ कि रंजीत जी, सतीश जी, विजय भारती, चांद रशीद, प्रमोद करना, विनोद गिरी जी, ऐसे ऐसे बहुत सारे लीडर जो इम्प्रूव किया, प्रदीप सिंह यादव, बहुत सारे टीम। क्योंकि दोस्तों बिना इम्प्रूव किए तो कोई मतलब सिल्वर भी नहीं बन सकता, गोल्ड भी नहीं बन सकता, पर तो डायमंड कहाँ से बनेगा। तो अपना आपको इम्प्रूव करना, हमें ही शुरू, हमने बहुत कुछ सीखा है। मैं अभी भी दीपक सर, हर सर पास, सुबह सर पास जाता हूँ तो सीखता हूँ, कुछ नहीं बोलता हूँ, सीखने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि वो आगे आगे चल चुके हैं, सारे मुश्किलें को वो आगे पार किए हुए हैं, तो वो जो बताएंगे वो हमारे लिए अच्छा रहेगा। तो इसलिए इम्प्रूवमेंट करना है। इम्प्रूवमेंट कहाँ से हो सकता है? तो किताबें पढ़ करके अच्छे अच्छा वीडियो में मोटिवेशनल देख करके, मोटिवेशनल वीडियो देख करके, यूट्यूब में बहुत तरह का ट्रेनिंग देख करके, बातें करके सीनियर से आप इम्प्रूव कर सकते हैं। बहुत ज़रूरी है चीज़। नाइन पॉइंट है, वो है बहुत ही इम्पोर्टेंट, जहाँ पे क्या होता है कि रिस्पेक्ट आपको मिलेगा। अगर ये क्वालिटी आप में अगर है तो आप मतलब इज्जत पाएंगे, अगर ये क्वालिटी है तो। वो क्वालिटी का नाम है nine point nine, problem solver, समस्या का निदान करने वाला बनिए। और ये मैं सीखा हूँ Evolve India में अजय पिल्ले सर से। मैं ऑफिस में बैठता था, देखता था तरह तरह का लोग दुनिया भर का आके प्रॉब्लम सुनाते थे। अब बड़े हंसते हुए, जानते हैं अजय सर का इतना मजाकिया मूड में मस्त रहते हैं, और प्रॉब्लम को ऐसे करके सॉल्व कर देते थे। कुछ किसी को बुला करके ऑफिस रिलेटेड काम है तो ऑफिस रिलेटेड, टीम के रिलेटेड, पर्सनल किसी का है तो वो भी मैं देखता हूँ बिठा करके समझाते थे। तो अगर आप प्रॉब्लम सॉल्वर हैं तो आपको इज्जत बढ़ेगा, आपका टीम में हर जगह नाम होगा। तो लोग क्या है, नीचे से जब आपसे कुछ प्रॉब्लम सुनाएंगे और अगर आपने जवाब नहीं दिया तो वो टप करके आपके अपलाइन पे चल जाएंगे। फिर आपको लगेगा अरे ये तो मेरे को पूछना ही बंद कर दिया। लेकिन गलती किसने किया? आपने खुद गलती किया। आप उसके प्रॉब्लम को सुने नहीं, और सुने भी तो उसको सॉल्व करने पे ध्यान नहीं दिए, उसको आप हल्के में ले लिए। कोई भी प्रॉब्लम ऐसा नहीं है दुनिया में जो कि सॉल्व नहीं हो सकता। हर प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है, बशर्ते हम उस पर ध्यान दें। हमें भी फ़ोन आता है बहुत तरह का, तो मैं उसको ऑफिस में बात करके, सर से बात करके, सीनियर से बात करके, कैसे भी करके, फैमिली रिलेटेड भी प्रॉब्लम कोई बोलता है, पर्सनल रिलेटेड प्रॉब्लम भी बोलता है, मैं सब चीज़ सॉल्व करने का पूरा कोशिश है। मेरा हंड्रेड परसेंट कोशिश रहता है कि इसके जो प्रॉब्लम आए वो मेरे ही तक ख़त्म हो जाए, ऊपर ना जाए, तभी आज रिस्पेक्ट है दोस्तों। तो ये बहुत ज़रूरी है। एक चीज़ बोलना चाहता हूँ इस पर कि मुश्किलें केवल बेहतरीन लोगों के हिस्से में ही आती है, क्योंकि वे लोग ही उसे बेहतरीन तरीके से अंजाम देने की ताकत रखते हैं। तो प्रॉब्लम अगर आ रहा है आपके पास, लोग प्रॉब्लम पूछ रहे हैं, प्रॉब्लम बता रहे हैं, इसका मतलब है कि उस आप में काबिलियत है सॉल्व करने का, ये वो जानता है, इसलिए आप हल्के में नहीं लें, उसको क्लियर करें। Last and very important point, goal with time, लक्ष्य समय के अनुसार निर्धारित समय पे करना, ये बहुत ज़रूरी है दोस्तों। अगर बिन लक्ष्य के बिना कुछ नहीं हो सकता, लक्ष्य है तो सब कुछ हो सकता है। और मैं अपना डाउनलाइन, धुरंधर डाउनलाइन, मेरा एकदम चहेता डाउनलाइन अजीत चौधरी, जिसको मैं देखा हूँ कि एक लक्ष्य बनाता है, उसको पूरा करता है, दूसरा नया लक्ष्य बनाता है, फिर उसको पूरा करता है, तीसरा बना, तभी आज उसने इतना शानदार घर बनाया अपना, तभी इतना शानदार उसने देवघर में घर बना रहा है, तभी इतना शानदार उसने धनबाद के बगल में घर कहीं बना रहा है, तभी उसने ईओन लिया, फिर इको स्पोर्ट्स लिया, उसके बाद ऑडी कार लिया। तो दोस्तों वो लक्ष्य बनाते जा रहा है। और अभी फिर मेरे को कल ही फ़ोन से बात किया कि सर मैंने एक नया लक्ष्य बना लिया कि अब मेरे टीम में इतने डायमंड होंगे आने वाले वक्त में। मैंने बोला वाह वेरी गुड। तो लक्ष्य बनाना जरूरी है। बोला जाता है ना कि बिना लक्ष्य के जीवन बिना पता लिखे लिफाफे की तरह है कि वो कहीं पहुंच नहीं सकता। अगर लिफाफा में कुछ पता नहीं लिखा होता कहीं पहुंचेगा तो नहीं। तो हमारे और आपके ज़िंदगी में अगर लक्ष्य नहीं है कि हमें क्या पाना है, क्या भविष्य में पाना है, तो हम कहीं नहीं पहुंच पाएंगे दोस्तों। तरक्की नहीं हो सकता, सपने पूरा नहीं हो सकता। इसीलिए लक्ष्य बनाएं। हमने लक्ष्य बनाया तभी आज मरकरी, हमने लक्ष्य बनाया तभी आज ऑडी क्यू फाइव गाड़ी पे है, तभी आज इतने सुंदर मकान में, घर में, फ्लैट, अपना फ्लैट में रह रहा हूँ। और तो लक्ष्य लाइन से लगा हुआ है, तो ये बहुत ज़रूरी है। आप भी अपना लक्ष्य बनाइए। जो फ्रेशर है तो सिल्वर कितना महीना में बनना, सिल्वर है तो गोल्ड कितने महीना में, गोल्ड है तो पर्ल कितना महीना में, और वैसा वैसा डायमंड कितने महीना या कितने साल में। तो ये लक्ष्य बनाइए। कैपिंग कब आपके नेक्स्ट प्रोग्राम अगर हो रहा है, जब भी हो, तो उसमें आपके कितने सिल्वर होंगे, ये लक्ष्य बनाइए। अगर आप लक्ष्य बना करके और उसको पार करेंगे, उसको करेंगे, तो फिर सक्सेस से आपको कोई रोक नहीं सकता। और जब आप सफल व्यक्ति बन जाएंगे, अच्छे व्यक्ति बन जाएंगे, तब कुछ ऐसा काम करो कि आपके माता-पिता अपनी प्रार्थना में कहे कि हे प्रभु हमें हर जन ऐसे ही संतान दे। तब जाके आप अपने आप को सफल समझिएगा कि अगर जब आपके माता-पिता भी अगर आपसे कहने लगे, पूछने लगे और वो चाहते रहे, आपकी वाइफ बोले कि हर जन्म में आपका ही साथ हो, आपके बच्चे बोले कि हर जन्म में हमें ऐसा ही पापा मिले, ये तभी हो पाएगा जब आप मेहनत करेंगे, सिस्टम से काम करेंगे, सारे अपने सपना पूरे करेंगे और सारा अपना पूरा सपना अपना परिवार का करवाएंगे, तभी जा कर के ये संभव हो पाएगा दोस्तों। दोस्तों मेरा ट्रेनिंग यहीं तक था। मैंने जो सीखा Evolve India सिस्टम से, जो मैंने सीखा हर sir, Deepak sir, Ajay Pillai sir, Maan sir, Subodh sir, मैंने सब निछावर किया आपको अपना जितना हो सकता है। मैंने, मैं दोस्तों दिल से ही बात करता हूँ, मैं दिमाग लगाता हूँ, लेकिन ज़्यादातर बातें मैं दिल से करता हूँ और तभी डाउनलाइन लोग भी इतना मुझे चाहते हैं और उससे खुशी मिलता है। तो दोस्तों खूब हंसते खेलते रहें, मन लगा के रहें। सुख के बाद दुख होता है, दिन के बाद तो रात आता है। उसी तरीक़ा से ये लॉकडाउन भी ख़त्म होगा, फिर सारा चीज़ नॉर्मल हो जाएगा। बस अपना टीम को मोटिवेट रखें, चार्ज रखें, सिखाते रहें, आप खुद सीखें, मेहनत करें और एक दिन आगे बढ़ें।
और इसी के साथ मैं अपना वाणी समाप्त करता हूँ। लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप, मैं जो ये फ्लैट लिया हूँ, कैसे मैं सजाया हूँ इसको, तो वो ज़रूर देखें। हो सकता है आप में से भी लोग का ड्रीम बनेगा। और दोस्तों बोलता रहता ना, घर स्वर्ग होता है और घर भी नरक होता है। तो घर को हम अच्छा से बनाते हैं तो स्वर्ग जैसा होता है, और उसमें अच्छे से हम व्यवहार करते हैं अपने पूरा फैमिली मेंबर से, बच्चे से, परिवार से, माता पिता से, वाइफ से, तो वो घर स्वर्ग होता है। और हम अच्छे से बर्ताव नहीं करते हैं, रिलेशन हमारा ठीक नहीं होता, तो वही घर नर्क का समान हो जाता है। तो जन्नत या जहन्नुम बनाना ये हम लोग के हाथ में है। तो मैं दोस्तों कुछ दिखाना चाहता हूँ आपको। ये मेरी मिसेस <laughs> देखिए, मेरी दोनों बिटिया, ये मेरी छोटी बिटिया है। क्या बोलते बेटा मेरे पापा?
मेरे पापा मरकरी है। आप भी मरकरी बनिए। Thank you very much.
देखिए <laughs> चलो थैंक यू, थैंक यू. अपने सपने पूरा करें। Thank you friend, thank you, wish you all the best, thank you, bye bye. Thank you Harsh sir, Deepak sir, Subodh sir, Ajay sir, Maan sir, thank you, bye bye.